नमस्कार अध्यापक साथियों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल HP EXAM में। साथियों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बच्चों का homework जो हम ऑनलाइन क्लासेस लगा रहे हैं उसको हम चेक कैसे करें, क्योंकि ये एक बहुत डिफ़िकल्ट काम है उन लोगों के लिए जिन्हें ये चीज़ आती नहीं है। जिनको आती है उनके लिए कुछ भी नहीं है। नो डाउट कि सारे के सारे अध्यापक जो है घरों से बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन लोग फिर भी आक्षेप लगाने से पीछे नहीं हटते हैं। अभी थोड़े दिन पहले ही आपने मंडी की ऑडियो सुनी है, वायरल हुई काफ़ी, कि अध्यापक बच्चों का काम चेक नहीं करता है, करेक्शंस नहीं करते हैं। अब जिस अध्यापक को वो तकनीक से उससे इतना फैमिलियर नहीं है, उसके लिए ये मुश्किल काम है। तो अध्यापक साथियों, हमें किसी से पीछे नहीं रहना है, हमें कोई इन्फीरियरिटी नहीं फील करनी है। इस वीडियो में हम आज आपको मैं step by step बताऊंगा कि बच्चों का homework आपने करेक्ट कैसे करना है, करेक्शंस कैसे करनी है उसमें। और इसमें मैं आपको एक एक स्टेप बताऊंगा, कौन कौन से सॉफ्टवेयर आपको चाहिए, कैसे आप उसको यूज़ करेंगे, टोटल बताऊंगा। तो बने रहिए इस वीडियो में हमारे साथ अंत तक और जानिए कि homework कैसे चेक करना है आपने। तो मैं सबसे पहले आपको ले चलता हूं अपने फ़ोन के मोबाइल स्क्रीन के ऊपर। तो साथियों, आगे हैं हम अपने मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर। मोबाइल स्क्रीन के ऊपर आपने जैसे यहाँ पर दिख रहा है तो आपका प्ले स्टोर है, इसको आपने ओपन करना है। जैसे मैंने इसको ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद आपने सर्च में जाना है। सर्च में आपने यहाँ पर लिखना है ड्रॉ, ये जो आपको दिख रहा है आपने यहाँ टाइप करना है ड्रॉ एनीवेयर ऑन स्क्रीन, ये वर्ड टाइप करने हैं। जैसे इनको आप टाइप करेंगे इन वर्ड्स को, आपके पास बहुत से ऐप्स निकल के आएंगे। आप इनमें से कहीं यूज़ कुछ को यूज़ कर सकते हैं। जो इसमें बेस्ट ऐप मुझे लगा, मैंने जो दो तीन ऐप यूज़ किए, लेकिन जो बेस्ट ऐप मुझे लगा और जो मेरे काम का है, आपके भी काम का होगा, ड्रॉ एनीवेयर। इस ऐप को यू आप इंस्टॉल करें। छोटा सा ऐप है, साइज़ कम है और यूज़ करने में भी बहुत आसान है, कोई दिक्कत ही नहीं है इसके साथ। तो आप इसको इंस्टॉल कर लें। मैंने पहले ही इंस्टॉल कर रखा है, मैं इसको ओपन करता हूँ। जैसे ही इसको आप ओपन करेंगे तो आप के सामने कुछ ऐसी स्क्रीन आएगी। तो इसमें आपने कुछ नहीं अलाउ करना है, बस सिर्फ ये करना है, show floating draw icon off जो है इसको आपने ऑन करना है। जैसे इसको आप ऑन करेंगे तो यहाँ आपको इसका आइकन दिख जाएगा। ये जैसे यहाँ पर आ गया, ये आपको आइकन दिख जाएगा। फिर आप इसके पीछे हट जाएंगे, आप बैक करते जाएं और ये आइकन वहीं रहेगा। फिर आपने गैलरी में से आपने उन बच्चों के जो आपको गैलरी या व्हाट्सएप पे जो भी जहाँ से भी आपको homework बच्चों का चेक करना है वो आपने निकालना है। आइए वो भी करके देखते हैं।
तो जैसे आपने ये बच्चों, किसी बच्चे का homework निकाल लिया, वो आपने ओपन कर लिया, अब आपने यहाँ से इसको क्लिक करना है, इस जो आपके पास है आइकन बना उसको क्लिक करना है। तो जैसे ही इसको आप क्लिक करेंगे आपके पास प्लस का निशान आ जाएगा, इसको आपने क्लिक करना है। जैसे ही प्लस के निशान के ऊपर आप क्लिक करेंगे आपके पास ऐसी ऑप्शंस आती रहेंगी। यहाँ पर आपने सबसे पहले शेप्स में जाना है। शेप्स जो है यहाँ पर है, शेप्स के ऊपर जब जाएंगे तो यहाँ पर आपके पास आ जाएगा पेन, लाइन, रेक्टेंगल, सर्कल। आप क्या यूज़ करना चाहते हैं। तो अगर आप homework चेक कर रहे हैं, करेक्शन करनी है, तो आपने पेन यूज़ करना है। जैसे आप पेन को आप टिक करेंगे तो आप जैसे ही कहीं भी स्क्रीन के ऊपर टच करेंगे वहाँ पर आपकी इस तरीके से चेक कर सकते हैं, आपको इसको आप चेक कर सकते हैं। अगर आपसे लगता है कहीं आपसे गलती हो गई तो आपने क्या करना है, फिर प्लस का निशान टच करना है और क्लियर के ऊपर करना है, क्लियर हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। आप इरेज भी कर सकते हैं, कलर अलग चेंज भी कर सकते हैं, इसको कलर भी अलग अलग यूज़ कर सकते हैं, वो आपकी इच्छा है। तो मान लीजिए मैंने इसको क्लियर कर लिया, मान लिया आपको शेप्स में से जाके दोबारा पेन लिया और इसको मैं चेक कर लिया, homework ठीक है, कहीं मेरे को लगती है गलती है तो मैंने वहाँ राउंड किया, काटा मार दिया। उसके बाद मैंने उसको बच्चे का उसका स्क्रीनशॉट खींचना है, उस बच्चे को भेज देना है। तो साथियों इस तरीके से हम बहुत ही आसानी से बच्चों का homework online चेक कर सकते हैं और बच्चों को फीडबैक भी दे सकते हैं कि आपने क्या काम गलत किया और क्या आप सही कर रहे हैं, उसको आप शाबाश भी दे सकते हैं और साथ में इस टेक्निकल युग में आगे भी जा सकते हैं। तो साथियों उम्मीद है कि इस वीडियो से आपके सारे डाउट क्लियर हो चुके होंगे। फिर भी अगर कोई डाउट है आपके बीच मन में कि आपको पता नहीं लगे आपने homework कैसे चेक करना है बच्चे का, तो आपने इस वीडियो को एक या दो बार दोबारा देखना है और आप बिल्कुल सही तरीके से इस काम को करेंगे। अगर फिर भी आपको दिक्कत आती है तो आप कमेंट करें, हम आपकी क्वेरी को बिल्कुल सॉल्व करेंगे। धन्यवाद।